Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay चोपड़ा आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, आज इस वीडियो में मैं आपको एक गुड न्यूज देने वाला हूँ और गुड न्यूज ये है कि MBBS की अभी तक 6420 सीट्स इंक्रीज हो चुकी हैं। सीटें और भी इंक्रीज होंगी। इसमें खुशी की बात यह है कि जितनी सारी सीटें इंक्रीज होंगी, कट ऑफ उतनी ही डाउन आएगी। जो बाउंड्री लेवल के स्टूडेंट हैं उनके लिए ये खुशी की बात है कि उनको seat मिलने के पूरे पूरे चांसेज हैं। सीटें अभी और काफी सारी इंक्रीज होंगी। Counselling जब स्टार्ट होगी तब तक ये सीटें इंक्रीज होंगी। तो जैसे जैसे ये सीटें इंक्रीज होंगी हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे। इसमें स्टेट वाइज जो seat इंक्रीज हुई है उसमें सबसे ज्यादा तेलंगाना स्टेट में seat इंक्रीज हुई है। उसके बाद में राजस्थान, आंध्र प्रदेश, जे एंड के, आसाम, इन स्टेट्स में ये सीटें इंक्रीज हुई हैं। लेकिन मैं आपको यहां पर बता दूं कि seat चाहे कोई से भी स्टेट में इंक्रीज हो रही हो, फायदा हर एक स्टेट के कैंडिडेट को होता है, क्योंकि government के लिए 15% सीट्स all india quota के अंडर आती हैं और all india quota की कट ऑफ डाउन जाने से स्टेट की कट ऑफ भी डाउन जाती है, चाहे वो किसी भी स्टेट में medical college रन हो रही हो, स्टेब्लिश हो रही हो, फायदा हर एक स्टेट के स्टूडेंट को होता है। अब एक बार देख लेते हैं कि कौन-कौन सी, अ, कितनी सीटें इंक्रीज हुई हैं, कौन-कौन से medical college में, government medical college में, कौन से स्टेट में ये सीटें, अ, हो रही हैं, ऐड हो रही हैं, कौन से कॉलेज नए रन हो रहे हैं, इसके बारे में पूरी जानकारी ले लेते हैं। तो मैं आपको बता दूं कि अभी तक जो आज की डेट में NMC की वेबसाइट पर जो सीटें अप्रूव्ड हुई हैं, अभी तक के जो medical कॉलेजेस हैं वो 692 कॉलेज हैं अभी तक। इसमें जो टोटल MBBS की seat है one lakh five thousand six hundred eighty three seats अभी तक MBBS की हैं। कब तक? एटीन्थ मई 23 तक। अगर पिछले साल तक देखें हम तो 2022 तक 652 सीट्स थी, सॉरी कॉलेजेस थी, और इसमें टोटल जो सीट्स थी वो 99,263 सीट्स थी। अब इसमें जो टोटल इंक्रीमेंट हुआ है अभी तक, उसमें टोटल government medical college अभी तक 40 government medical college अभी तक इस साल के लिए नए स्टेब्लिश हुए हैं, यानी कि इस साल के लिए ये कॉलेजें रन हो रही हैं 40 medical college, जिनमें 4,950 सीट्स इंक्रीज हुई हैं और 24 ओल्ड medical कॉलेजेस में 1,470 सीट्स इंक्रीज हुई हैं। तो इन सबको मिला के अभी तक 6,420 सीट्स अभी तक इंक्रीज हो चुकी हैं।
अभी कौन से स्टेट में कितनी government कॉलेज हुई है, कौन से स्टेट में private medical college स्टेब्लिश हुई है, तो ये हम एक बार पूरा डाटा देख लेते हैं। तो ये डाटा देखने से पहले मैं आपको एक इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन बता दूँ कि अगर आप Counselling के बारे में जानकारी लेना चाहते हैं तो all india quota, state, ayush, veterinary, इन सब की बुक अवेलेबल है और इस बुक में मैंने वो सारी इंफॉर्मेशन दे रखी है जो आप जानना चाहते हैं Counselling के बारे में। इसमें 2023 के लिए एक चॉइस लिस्ट दी गई है और इसमें सीट्स, बॉन्ड और रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट्स के बारे में जानकारी दी गई है, fees के बारे में जानकारी दी गई है और सबसे बड़ी बात यह है कि इसमें 4 साल की प्रीवियस ईयर की कट ऑफ भी दी गई है, round wise, college wise, category wise. ये कट ऑफ आपके लिए काफी हेल्पफुल रहेगी। इससे आप एक Idea लगा सकते हैं कि आपको कौन से स्टेट में कॉलेज मिल सकती है। state quota की बुक भी अवेलेबल है जिसमें सारे स्टेट्स की इंफॉर्मेशन है और 2023 के लिए इसमें चॉइस लिस्ट भी है। इसमें state quota की बुक में ओपन स्टेट के बारे में भी जानकारी दी गई है, यानी कि कौन से ओपन स्टेट में आपको कहाँ admission मिल सकता है, किसकी कितनी fees है, कितनी सीटें हैं, प्रीवियस ईयर में क्या कट ऑफ रही थी, तो इसके बारे में पूरी जानकारी दे रखी है। all india quota में डीम्ड, AIIMS सभी की अलग-अलग जानकारी है। मैं सोचता हूँ ये बुक आपके लिए काफी हेल्पफुल रहेगी। इसको आप हमारे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स से या फिर हमारी वेबसाइट www.chopraeducation.in से डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे ही आप डाउनलोड करेंगे हम आपसे संपर्क कर लेंगे, आप हमारी पेड सर्विस भी ले सकते हैं। तो ये थी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन बुक के बारे में। अब मैं आपको बताऊँ सीट्स के बारे में। तो टोटल जो government medical college इस साल ओपन हो रहे हैं वो 24 medical college ओपन हो रहे हैं न्यू। इसमें टोटल 2656 सीट्स अभी तक अप्रूव्ड हो चुकी हैं, यानी कि 24 कॉलेजेस अप्रूव्ड हो चुके हैं। ये private कॉलेज की बात करें तो इस साल के लिए 16 private medical college ओपन हो चुके हैं और इनमें टोटल सीट्स 2300 सीट्स अवेलेबल हैं इस साल के लिए। ये कॉलेजेस ओपन हुए हैं। इसमें ओल्ड कॉलेज की बात करें तो 4 government ओल्ड medical college में 220 सीट्स अवेलेबल हैं इस साल के लिए, बढ़ी हैं, ऐड हुई हैं। और private medical college में, सॉरी मैंने यहाँ private government medical college लिख दिया है, तो ये private कॉलेज है। private 20 कॉलेजेस में जो टोटल सीट्स इंक्रीज हुई हैं वो 1250 सीट्स यहाँ पर इंक्रीज हुई हैं। अब हम स्टेट वाइज देख लेते हैं कौन से स्टेट में कितनी सीटें इंक्रीज हुई हैं। तो सबसे पहले हम government कॉलेज की बात कर लेते हैं। तो आंध्रा में 4 medical college स्टेब्लिश हुए हैं इस साल के लिए। ये 4 medical college ओपन हुए हैं जिनको मान्यता मिल चुकी है। मैं आपको फिर से बता देता हूं कि ये अभी तक के स्टेट्स हैं।
जिनमें medical college ओपन हुए हैं, और भी medical college ओपन होंगे तो मैं आपको साथ साथ बता दूँगा आगे। आसाम में दो medical college ओपन हुए हैं, कोकराझार और नौगांव में। इसके बाद में सॉरी, आसाम में तीन medical college हैं, एक नलबारी का medical college भी है। जे में हंडवारा और उधमपुर में दो कॉलेज ओपन हुए हैं। एमपी में सतना में नया medical college ओपन हुआ है। महाराष्ट्र में रत्नागिरी, नागालैंड में और उड़ीसा में भवानी पटना कॉलेज जो है वो इस बार ओपन हुआ है। राजस्थान के चार कॉलेज ओपन हो चुके हैं, इनको मान्यता मिल चुकी है। राजस्थान के चार कॉलेजेस को मान्यता मिल चुकी है, इसमें अलवर, बूंदी, हनुमानगढ़ और करौली, ये चार डिस्ट्रिक्ट हैं, इनमें medical college रन होगी इस साल के लिए, यानी कि इनको मान्यता मिल चुकी है। अभी ये तेलंगाना के सात government medical college हैं जो अभी ओपन हुए हैं इस साल से। इस साल से इनमें MBBS का फर्स्ट बैच चलेगा, फर्स्ट बैच ओपन होगा और यही स्टेट होते हैं जिनकी Cutoff सबसे डाउन जाती है लास्ट में। जो बाउंड्री लेवल के स्टूडेंट होते हैं वो इन्हीं स्टेट्स के नए कॉलेजेज में, तेलंगाना, आंध्रा, तमिलनाडु, इन्हीं के न्यू medical कॉलेजेस में उनको seat मिलती है। तो ये तो जानकारी थी government medical college में, यानी कि अभी तक 24 government medical college ओपन हो चुके हैं इस साल के लिए, जिसमें 2650 सीट्स इंक्रीज हुई हैं इस साल के लिए। अभी हम बात करेंगे आगे private medical college के बारे में। ये जो 2650 सीट्स हैं, इनमें 15 परसेंट सीटें all india quota में जाएँगी और ये 15 परसेंट सीटें all india quota में जाने से हर एक स्टूडेंट को फायदा होगा। इसमें हर एक स्टूडेंट को इसमें 15 परसेंट सीटें all india quota में, यानी कि 4000 के नियर बाई ये सीटें all india quota में जाएँगी। और भी seat इंक्रीज होंगी तो all india quota की जो सीटें हैं वो भी इंक्रीज होंगी इस बार। तो ये तो थी government कॉलेज की बात। अभी हम बात करें private कॉलेज कहां कहां से रन हो रहे हैं इसमें। तो जो private कॉलेज रन हो रहे हैं इसमें, वो private कॉलेज इस प्रकार से रन हो रहे हैं। 60 private कॉलेजेस हैं इसमें। गुजरात के दो private कॉलेजेस हैं जिनमें 150 150 सीट्स हैं, यानी 300 सीटें गुजरात में हैं। हरियाणा के दो medical college इस बार रन हो रहे हैं। कर्नाटका में भी दो private medical college रन हो रहे हैं। महाराष्ट्र में भी दो private medical college रन हो रहे हैं। इनमें जो हरियाणा में एक कॉलेज है Amrita school of medicine Faridabad, ये Deemed University है। ये अमृता कोची में पहले ऑलरेडी रन है, उसी की ब्रांच यहाँ पर इस बार ओपन हुआ है ये कॉलेज। महाराष्ट्र के दो कॉलेज अमरावती और Parbhani private medical college open हुए हैं। तमिलनाडु के तीन medical college private इस बार रन हो रहे हैं और तेलंगाना के चार private कॉलेज इस बार रन हो रहे हैं। उत्तर प्रदेश में एस के एस medical हॉस्पिटल ये भी इस बार से रन हो रहा है।
इन सब private medical कॉलेजेस में 150 सीट्स हैं। इनमें एक कॉलेज का मैंने आपको पहले बताया था, Shri Madhusudan Sai institute of medical sciences जो चिकबालापुरम में है। मैंने आपको इसमें बताया था कि पहले इसमें 100 सीट्स थी, लेकिन अभी इसको रिड्यूस करके 50 सीट्स कर दिया है। इसमें किसी प्रकार की कोई fees नहीं लगेगी, ये ट्रस्ट द्वारा चलाई जा रही है और ये ट्रस्ट द्वारा ही सारी fees और जो अदर एक्सपेंस हैं वो सारा वहन किया जाएगा। इसकी जो Counselling अथॉरिटी रहेगी वो केईए रहेगी, यानी कि state quota के थ्रू ही इसकी Counselling होगी। और इसमें एक सबसे बड़ी बात यह है कि पांच साल का बॉन्ड है, जो स्टूडेंट यहाँ से MBBS करेंगे पांच साल इनके हॉस्पिटल में वो सर्विस देंगे। तो ये कंडीशन है इनकी। तो ये 16 private medical college हैं जिनमें 2300 MBBS की seat इस बार से इंक्रीज हुई, यानी इस बार से ये कॉलेज रन हो रही हैं इन 16 medical कॉलेजेस। अब हम बात करें यहाँ टोटल एक बार समराइज कर लेते हैं। तो इसमें जो ओल्ड government medical college चार हैं उनमें 220 सीटें ऐड हुई हैं। private कॉलेज ओल्ड के 20 हैं जिनमें 1250 सीट्स इंक्रीज हुई है। इस बार मैंने यहाँ ये government गलती से लिख दिया है तो इसको आप इग्नोर करें। इसके बाद में जो टोटल इंक्रीमेंट हुआ है अभी तक का 40 सीट्स अभी तक 40 कॉलेजेज अभी तक बढ़े हैं जिनमें टोटल four four thousand nine hundred fifty seats increase हुई हैं और 24 ओल्ड medical कॉलेजेज में 1470 सीट्स इंक्रीज हुई हैं। तो ये टोटल 6420 सीट्स अभी तक अप्रूव हो चुकी हैं, इन कॉलेजेस को मान्यता मिल चुकी है। NMC की वेबसाइट पर ये सारी चीजें अवेलेबल हैं, ये सारी कॉलेजें अवेलेबल हैं, ये सारा डाटा अवेलेबल है। तो ये जानकारी थी सीट्स इंक्रीज के बारे में। मैं फिर से बताता हूँ, बता देता हूँ कि स्टूडेंट के लिए ये खुशी की बात है कि इतनी सारी सीटें इंक्रीज हो रही हैं, तो कट ऑफ डाउन जाने में कहीं ना कहीं इनका इफेक्ट जरूर रहेगा। ये हर बार रहता है, इस बार भी रहेगा। और भी सारी सीटें इंक्रीज होंगी, Counselling तक काफी सारी सीट्स इंक्रीज होंगी जो कट ऑफ को काफी डाउन लाने में इफेक्ट डालेंगी। इस प्रकार की इंफॉर्मेशन हम लेके आते रहते हैं। अगर ये इंफॉर्मेशन आपको अच्छी लगती है तो आप अपने दोस्तों के साथ में शेयर करें, इस वीडियो को लाइक करें ताकि काफी लोगों तक ये वीडियो पहुंच सके, और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें क्योंकि Counselling रिलेटेड, MBBS रिलेटेड जितनी भी सारी इंफॉर्मेशन है, जितने भी न्यू अपडेट्स हैं वो हमारे चैनल पर आपको मिलती रहेंगी। तो मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।